सच्छी कल दूस्तों, मैं हैं डॉक्टर गगन प्रीत कॉर्ट ती तुसी वेख रहे हो पंजाबी आयरवेदी क्रसोई जिमें की सर्दियां दा जड़ा मौसम है वो शुरू हो चुक्या है ते दे नाल ही सर्दियां दे जड़ियां समस्यामा ने ओवी शुरू हो गयाने ता आज दे इस एपिसोड दे विच असी एक लोशन त्यार करांगे जेडा की सर्दियां दे विच साड़े बहुत कामा आन वाला है अक्सर सर्दियान देटैने, पैर जड़ेन वह बुरी तना फट जान देने, किसे देता बहुत ही जाधा फट जान देने, कि उद्य वीच दर्द भी हुंदाय थे जखम भी हो जान देने कई बर सीजन चेंज होन दे टाइम ते भी कुछ लोकां दे जड़े पैर ने हो बहुत बुरी तरह फट देने इनना दे लही एक बहुत ही सौखा जया इलाज है बहुत ही सौखी ची क्रीम है जेड़नों कि आसी अराम नल खारविछ पना सकते हैं मैं ओधी बीदी जेड़ी हो तो अदेना लाज शेयर करूँगी इदे ली सानू चार चीज़ां दी लोड है चार चीज़ां एनू बना आनली सानू शाहिदिया ने एक तचाहिदी है मोम मोम क्योंकि आसी पैरा ले इस्तिमाल कार रहे हैं इस करके आम मोम बत्ती वाली जेड़ी मोम है ओही एदे विच वर्तो कार सकते हैं दूसरा है झी तिल देल तीसरा है सुहागा जिन्रू बॉरेक्स पाउडर ही क्याल भी हिंदा तंकधेसी ती याजह आमे पंब्लिक्यक्त T चौथा है कपूर, कपूर भी तो अनू बहुत असानी नाल मिल जान्दा है, इस चार चीज़ां सानू चाहिदिया ने इनू बना अंदे लेई, सब तो पहला मैं तो अनू दास दिननी है कि इदी जडी क्वांटिटी है, वह अपनू किन्नी किन्नी चाहिदी है, मोम अपने ए अटियां अडियां लेई या पैरांदी जडी सोल्स ने ओ जदो फट जान्दे ने ओनना नो ठीक करन दे विच्छी असी इस्तिमाल करांगे, मोम असी एक पाग लेना है, तिल्दा तेल असी जड़ा है ओ पंज पाग लेना है, जिवें कि जैसी टाइसो ग्राम तेल ले रह हुन मैं तो अडिनल शेर कर दियां कि इनू बना अंदी विदी की है, बहुत ही असानी नल त्यार हो जान्दा है, तो पहला आसी एक लोहे दी कडाई लमांगे, ओधे विच तेल दे तेल नो गरम होन ले ही रख दियांगे, जदो थोड़ा तो वहा आना शुरू होजे तेल गरम हो गया है, उससे टाइम असी ओधे विच मोम जड़ी है, वो पादेनी है, ते मोम क्योंकि तेल बहुत साथा गरम हुंदा है, ते ओधे नाली वो पिगल जाएगी, अनू हिलांदे जाना है, ते ओधो गैस उसतो बाद आपपा बन कर देंगे, ते मोम जड़ी है, गरम मोम अलग हो जेगी, तेल अलग हो जिगा, जधो तक चंगी तरह नॉर्मल रूम टेमपरिचर ते नहीं आजनदा, चंगी तरह ठंडा नहीं हो जनदा, असी यहनों हिलाई जाँ मांगे, हिलोंदे ही रहना है, असी यहनों हिलोंदे है, तो एक क्रीमी जा टेक्स्चर यूज कर दें हो तो अड़िया अड़िया ने बिल्कुल पैर साफ हो जानगे एधी वर्तो किस तरह करनी है थोड़ा टाइम गरम पानी दे विच पैरा नूपय उंके रखो उस तो बाद चंगी तरह किसे चामे दिनाल या फुट स्क्रबर दिनाल पैरा नू रगड लो ते त असर जड़ा है बहुत जल्दी होएगा अब तो वधिया टाइम है के नू रात नू सोन तो पहला इस तरीके डेली अपा पैर साफ करके सोईए तो पूरी सर्दी साढ़ी जड़े पैर ने ओ बिल्कुल भी खराब नहीं हुंदे जे तुसी नू वैसलीन दा टेक्स्टर दे नहीं लग दी ता तुसी ओधी जगा नारियल दा तेल जड़ा ओवी वर्त सकते हों ता एसी आज दी रेसिपी तो अनू किस तरह लगी तुसी जरूर एदी वर्तों करना तुसी इस लोशन नू जरूर बनाना ति वर्त के देखना ति तो अनू एदा की फाइदा होया मैंन